नमस्कार, आप देख रहे हैं halla bol, आपके साथ मैं हूं anjana om kashyap. ये देश आज पूछ रहा है कि निर्भया कांड से लेकर कोलकाता में बर्बर रेप और हत्याकांड तक इस देश में आखिर क्या बदला है। महिला सुरक्षा के मुद्दे पर जब भी कोई विभत्स घटना इस देश में होती है तो सभी लोग बाहर निकलते हैं, आवाज बुलंद करते हैं, लोग कैंडल मार्च निकालने लगते हैं, लेकिन फिर उस मुद्दे को भूल जाते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लाल किले के प्राचीर से अपने भाषण में कहा कि हमें आरोपियों पर या फिर जो अपराधी हैं महिला सुरक्षा के मामले में, उनके मन में खौफ पैदा करना होगा। ये खौफ कैसे पैदा होगा? आखिर इस देश में आजादी के इतने दशकों बाद भी महिलाओं की सुरक्षा के मुद्दे पर महिलाएं आजाद क्यों नहीं हैं? वो ये क्यों सोचे कि देर रात हो रही है, मैं दफ्तर से घर कैसे जाऊंगी? मैं खुद कई बार आधी रात या उसके बाद दफ्तर से निकलती हूं। अपनी सुरक्षा को लेकर आज हर महिला को इतना चिंतित क्यों रहना पड़ता है? ये सवाल आज इसलिए भी पूछा जा रहा है क्योंकि रेप जैसे मामलों में इस देश का कन्विक्शन रेट, यानी अपराधी को अपराधी, आरोपी को अपराधी बनाने की पूरी प्रक्रिया फेल होती हुई दिखाई देती है। क्यों? क्योंकि जांच की प्रक्रिया ही पुलिस पहले शुरुआती दिनों में खराब कर देती है, या फिर अदालतों में ये मामले इतने लंबे क्यों खींचे जाते हैं? निर्भया कांड में फास्ट ट्रैक कोर्ट की बात हुई थी, वहां पर भी सालों साल लग गए इंसाफ मिलने में। सवाल यही है कि पूरी न्यायिक प्रक्रिया, जांच प्रक्रिया, एजेंसियां क्या महिलाओं को उनका इंसाफ दिला पाने में इस देश में पूरी तरह से नाकाम हो गई हैं? महिलाएं इसी खौफ में जीती रहेंगी, महिलाएं इसी खौफ में दफ्तरों में काम करती रहेंगी, महिलाएं इसी खौफ में अपने घरों में बड़ी बैठी रहेंगी कि अगर मैंने आवाज उठाई तो कहीं विक्टिम शेमिंग ना हो जाए, कहीं मुझ पर ही सारा दोष ना डाल दिया जाए। इन सवालों को उठाना जरूरी है। हमारे साथ कई खास मेहमान जुड़ रहे हैं। शिवम त्यागी जी, राष्ट्रीय प्रवक्ता बीजेपी के, सुरेंद्र राजपूत जी, राष्ट्रीय प्रवक्ता कांग्रेस पार्टी के, तौसीफ अहमद खान साहब टीएमसी के सपोर्टर हमारे साथ जुड़ रहे हैं, विवेक श्रीवास्तव लेफ्ट लीडर हमारे साथ जुड़ेंगे, योगिता भयाना जी सोशल एक्टिविस्ट हमारे साथ जुड़ रहे हैं, सत्यप्रकाश मिश्रा जी लीडर जेडीयू के हमारे साथ जुड़ रहे हैं। बहुत स्वागत है आप सभी का। लेकिन इससे पहले कि हम चर्चा की शुरुआत करें, आज क्यों एक बार फिर से महिला सुरक्षा देश में इतना बड़ा मुद्दा बन गया है, ये रिपोर्ट देखिए।
महिलाओं के विरुद्ध अपराधों की जल्द से जल्द जांच हो।
जांच कर रहे हैं। सही जी, मैं दिखा रहा हूं पुलिस की तरफ से यहाँ पर कार्रवाई शुरू हो चुकी है।
हमारी राज्य सरकारों को गंभीरता से लेना होगा। माताओं, बहनों, बेटियों के प्रति जो अत्याचार हो रहे हैं उसके प्रति देश का आक्रोश है।
आज हमारे रक्षा क्षेत्र में देखिए, हमारा एयरफोर्स हो, हमारी आर्मी हो, हमारी नेवी हो, हमारा स्पेस सेक्टर हो, आज हमारी महिलाओं का हम दमखम देख रहे हैं देश के लिए। लेकिन दूसरी तरफ कुछ चिंता की बातें भी आती हैं और मैं आज लाल किले से फिर बार एक अपनी पीड़ा व्यक्त करना चाहता हूं। एक समाज के नाते हमें गंभीरता से सोचना होगा कि हमारी माताओं, बहनों, बेटियों के प्रति जो, जो अत्याचार हो रहे हैं उसके प्रति देश का आक्रोश है, जन सामान्य का आक्रोश है। इस आक्रोश को मैं महसूस कर रहा हूं। इसको देश को, समाज को, हमारी राज्य सरकारों को गंभीरता से लेना होगा। महिलाओं के विरुद्ध अपराधों की जल्द से जल्द जांच हो, राक्षसी कृत्य करने वालों को जल्द से जल्द कड़ी सजा हो, वो समाज में विश्वास पैदा करने के लिए जरूरी है। मैं ये भी बताना चाहूंगा कि जब बलात्कार की या महिलाओं पर अत्याचार की घटनाएं घटती हैं तो उसकी बहुत चर्चा होती है, बहुत प्रचार होता है, मीडिया में छाया रहता है। लेकिन जब ऐसे राक्षसी मनोवृत्ति व्यक्ति को सजा होती है तो वो खबरों में कहीं नजर नहीं आती है, कोने में कहीं पड़ा रहता है। अब समय की मांग है कि जिनको सजा होती है उसकी व्यापक चर्चा हो, ताकि ऐसा पाप करने वालों को भी डर पैदा हो कि ये पाप करने की हालत ये होती है कि फांसी पर लटकना पड़ता है। और मुझे लगता है कि डर पैदा करना बहुत जरूरी है।
मणिपुर में नहीं दिखा इन्हें? क्या सलाह दी मणिपुर के चीफ मिनिस्टर को, क्यों नहीं हटाया उन्हें? हाथरस में क्या नहीं दिखा उन्हें? ये सिलेक्टिवली उन्हें याद आता है। महिला सुरक्षा एक ऐसी चीज है जिसमें सबको मिलकर काम करना चाहिए। इस पे इस तरह की हल्की बातें, ओछी बातें करना शोभा नहीं देता।
नारी सुरक्षा के लिए और कलकत्ता की डॉक्टर के लिए जो लाल किले से संबोधन है वो पूरे महिला समाज के सम्मान के प्रति समर्पण है। उनकी चिंताओं का निराकरण होना बहुत आवश्यक है।
प्रधानमंत्री महिला सुरक्षा की किस मुंह से बात करते हैं? प्रधानमंत्री महिला सुरक्षा की बात करते हुए क्या इस बात का जवाब देंगे कि उनकी ही स्पीच के जस्ट बाद बिलकिस बानो के अपराधी रिहा हुए थे? क्या प्रधानमंत्री इस बात का जवाब देंगे कि उनकी नाक के नीचे साक्षी मलिक और विनेश फोगट और अन्य खिलाड़ियों के साथ जो यौन शोषण हुआ उस पर उन्होंने आंखें मूंदी रखी? क्या प्रधानमंत्री इस बात का जवाब देंगे कि वो प्रज्वल रेवन्ना और बृजभूषण सिंह को क्यों बचाते रहे? मेरा अपना मानना है कि प्रधानमंत्री की नैतिकता ही नहीं है इस पर बोलने की।
मैंने हमेशा इस बात को कहा है कि अगर कोई भी ऐसी घटना घटती है भले वो किसी भी राज्य में हो, किसी भी सरकार के तहत, इस तरीके की घृणित घटनाओं को कतई किसी भी सभ्य समाज में स्वीकार्यता नहीं दी जा सकती और जो भी दोषी हो उसके ऊपर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए।
तौसीफ खान साहब, मेरा पहला प्रश्न आप ही से है। एक महिला मुख्यमंत्री, एकमात्र महिला मुख्यमंत्री इस देश में, मतलब उनके पास तो एक मौका था कि वो मिसाल कायम कर सकती थी, इस तरीके से पूरी जांच इस केस में वो कराती कि किस कोई सवाल नहीं खड़ा कर पाता, लेकिन आज हालत यह है कि वो पदयात्रा निकाल रही हैं। कोलकाता पुलिस ने जिस तरह से परिवार को बरगलाया इस पूरे मामले में, शुरू में सुसाइड बताकर इन्वेस्टिगेशन को लेकर कई प्रश्न वहां पर मौजूद छात्र जो रेजिडेंट डॉक्टर्स हैं उठा रहे हैं, क्यों ऐसा किया उन्होंने? कैसे हम अपराधी के मन में कैसे खौफ पैदा करेंगे, या तो हम परिवार वालों के मन में खौफ पैदा कर रहे हैं।
अंजना जी, आपने बहुत सही कहा कि एक मिसाल बनाया जा सकता है, आज ये अपॉर्चुनिटी है और मेरे नज़र में ममता बनर्जी बिल्कुल वही काम कर रही है। ये पद यात्रा निकाल ली जा रही है, किस मांग क्या है? एक अपराधी पुलिस के गिरफ्त में है, बाकी अपराधी को गिरफ्तार करने के लिए तफ्तीश चल रही है, लेकिन क्या तफ्तीश ही चलती रहेगी? क्या तफ्तीश करने की कोई लिमिट नहीं रहेगी? जिस तरीके से ममता बनर्जी ने अल्टीमेटम दिया था कोलकाता पुलिस को कि रविवार तक आप इस केस को क्रैक कीजिए, सीबीआई को क्यों नहीं इसका एक अल्टीमेटम दिया जाता? जो अपराधी आप ऑलरेडी आपके पास में है, आपको कौन सा कानून रोकता है कि आप उसके खिलाफ ट्रायल स्टार्ट ना कर दे? फास्ट ट्रैक कोर्ट की बात ममता बनर्जी ने की है, फांसी देने की बात ममता बनर्जी ने की है। यह बिल्कुल पॉसिबल है कि within the frame of law आप जो अपराधी आपके पास में है उसको आप डे टू डे हियरिंग कराइए, डे टू डे ट्रायल कराइए, उसमें चार्जशीट फौरन फाइल करवाइए और उसको फांसी में लटकाइए। सारे प्रोसेस को आप within a short period of time एक इतिहास बना करके जो भी आपके पास में अपराधी है और जो आएंगे आप उनको जोड़िए, लेकिन आप ये न्याय देने की जो प्रतिक्रिया है इसको आप फौरन कंप्लीट कीजिए, एटलीस्ट एक स्टेप तो कंप्लीट कीजिए। या क्या आप ठंडे बस्ते में डाल देना चाहते हैं कि सीबीआई में डाल दिया जाए और बंगाल को गाली दिया जाए या ममता बनर्जी को गाली दिया जाए? बीजेपी जो रास्ते में कैंडल मार्च निकालेगी, क्या बीजेपी ने रास्ते में रैली नहीं किया? किया उन्होंने? क्या लेफ्ट ने रैली नहीं किया? किया उन्होंने? मांग क्या है कि ममता बनर्जी को हटा दो। यहां पे सवाल है, आज जो डॉक्टर्स कम्युनिटी की मांग है, आज जो परिवार की मांग है कि न्याय होना चाहिए, न्याय कब होगा? भाई आप तो खरी खोटी आकर के सुना देते हैं ममता बनर्जी, यानी आप तो पॉलिटिक्स कर रहे, आप तो न्याय का काम नहीं कर रहे, आप उसको फांसी दीजिए।
ठीक
ममता बनर्जी का पहला मांग यह है कि उसे जो आपके पास में गिरफ्त में है आप उसके खिलाफ चार्जशीट फाइल कीजिए, उसको फांसी दीजिए। कौन सा कानून आपको रोकता है?
ठीक है, सीबीआई के ऊपर अब है कि संजय रॉय जो कि सिविक वॉलंटियर था उस अस्पताल में, जल्द से जल्द न्याय हो। निर्भया में हम फेल हुए, सालों साल लग गए, फास्ट ट्रैक कोर्ट कहने को था, लेकिन डे टू डे हियरिंग करानी होगी अगर आपको टाइमली इंसाफ दिलाना है। अपराधी के मन में खौफ की बात पीएम ने की है, कैसे आप पैदा करेंगे ये खौफ? कोलकाता केस पे ही बताइए।
जी अंजना जी, सबसे पहले तो मैं एक चीज कहना चाहता हूं कि दो बहनों का भाई होने के नाते मुझे ऐसा लगता है कि इस तरीके के अपराधी का सिर्फ एक ही अंत है और वो है उसकी डेथ। वो that should be publicly lynched और उसका जो भी बुरे से बुरा हाल हो सकता है वो करना चाहिए और एक सिविल सोसाइटी में ऐसे आदमी की कोई जगह नहीं है। लेकिन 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 अब इसमें तो अब इसमें तो पेच है। आपने जो सुना, अगर आपको शायद पता है या नहीं पता है, ये ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, इसमें ऐसे जांच होनी चाहिए, वैसे जांच होनी चाहिए। कौन बोल रहा है? जिनकी खुद की सरकार है। अरे ये तो मेरी लाइनें होनी चाहिए थी भाई। आप इस तरह की बातें कर रहे हैं कि ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, कैसा होना चाहिए आपको कर देना चाहिए था। महिला मुख्यमंत्री, महिला गृह मंत्री, महिला हेल्थ मिनिस्टर, यानी कि पुलिस भी आपकी, डॉक्टर भी आपके, अस्पताल भी आपके, स्टेट भी आपका, और आप दूसरों से न्याय की भीख मांग रहे हैं। क्यों? क्योंकि एक्चुअली आप बलात्कारियों के साथ खड़े हैं। ये तो आप अपना फेस सेविंग कर रहे हैं आप, क्योंकि आपको पता है मीडिया में, आम पब्लिक में सेंटिमेंट है, देश में जिस तरीके से आक्रोश है उसको शांत करने के लिए आप आ गए सड़कों पर। सड़कों पर ड्रामा करने की आवश्यकता नहीं है, यह देश जानता और समझता है। एग्जाम्पल, सबसे पहले मुझे एक चीज बताइए, जब ये इतने ही न्यायप्रिय व्यक्ति हैं और ममता बनर्जी इतना ही न्याय करना चाहती थी उस बेटी के साथ, तो उस कॉलेज का जो प्रिंसिपल है उसको चार घंटे में कैसे रीइंस्टेट कर दिया आपने? मतलब वो वहां पर था, उसने रिजाइन किया, चार घंटे में उसको रीइंस्टेट कर दिया इन्होंने। कैसे भाई? बड़ा प्रेमी है, मतलब बलात्कारी का जो भी सपोर्टर है वो इनका खास है। छोड़ दीजिए इस बात को। ये जो आपने प्रिंसिपल को रीइंस्टेट किया, इस बात को इनके टीएमसी के चीफ स्पोक्स पर्सन ने उठाया। टीएमसी के चीफ स्पोक्स पर्सन सेन ने कहा कि वो जो आदमी है, वो जो प्रिंसिपल है, वो पहले से ही इन चीजों के घेरे में है और उस पर पहले भी काफी सवाल उठे हैं। उस चीफ स्पोक्स पर्सन को भी सस्पेंड कर दिया। मुझे तो चिंता हो रही है कि भाई को ना सस्पेंड कर दें यहां से निकलते। ये आपके हाल है, जिस पुलिस से कुछ नहीं हुआ, जिस पुलिस को लेकर कोर्ट ने कहा आज, कोर्ट सेड कि ये जो सात हजार गुंडे टीएमसी के वहां पर घुसे, उन लोगों को पुलिस रोक नहीं पाई।
ये कोर्ट ने नहीं कहा है, टीएमसी के गुंडे कोर्ट ने नहीं कहा है।
नहीं, मैं कह रहा हूं, वो मैं कह रहा हूं, नहीं नहीं नहीं, मैं Court ने क्या कहा है वो यहां पर है।
जब आप कोर्ट को कोट कर रहे हैं then be careful.
मैं कह रहा हूं सात हजार लोग जो टीएमसी के गुंडे वहां पर घुसे, कोर्ट ने कहा कि भाई आपने क्या किया? उन्होंने कहा, इनकी तरफ से जो लॉयर थे उन्होंने कहा कि वहां पर पुलिस थी। कोर्ट ने बोला पुलिस अपने आप को नहीं बचा पाई, पुलिस छुपी हुई थी। और ये कहते हैं नहीं नहीं हम तो बहुत ईमानदारी से काम कर रहे हैं। छोड़ दीजिए इस बात को। आपने वीडियो देखी है, मुझे लगता है अंजना जी आपने देखी होगी, बाकी सब लोगों ने भी देखी होगी। जिसके अंदर भी थोड़ा सा ह्यूमनिज्म है, इंसानियत है, वो व्यक्ति उस वीडियो को देखकर रो ना दे तो मुझे लगता है उसमें इंसानियत नहीं है। कैसी बातें कर रहे हैं भाई आप? ये इस तरह की बातें मुझे लगता है इसमें राजनीति की आवश्यकता नहीं है। बहुत सीधा है, अगर आप इसमें कमिटेड होते और आप इसी तरह की बातें कर, प्लीज बीच में नहीं, अगर आप इसमें कमिट, बीच में गोल गोल नहीं कर रहा हूं, मैं सीधी कर रहा हूं, गोल गोल आप कर रहे थे।
तो सीधी बात बोलिए, सीधी बात बोलिए, चार्जशीट कब फाइल कर रहे आप गोल गोल बात कर रहे हैं। सीबीआई चार्जशीट कब फाइल कर रही है?
आप सीबीआई पर आते हैं, आऊंगा उस पर, मुझे बीच में लड़ना नहीं है, ये महिला का विषय, आप चीख चिल्ला लेना बाद में जब आपका समय आएगा।
आप फांसी कब दे रहे हैं?
Thank you.
सीधी बात करिए, आप तो राजनीति कर रहे हैं।
मैं सिर्फ एक चीज कहना चाहता हूं, अगर इनको कमिटेड, इनको ये कमिटमेंट होती और ये चाहते कि इस केस को रिजॉल्व करना है तो दो दिन में होना था।
आरोपी सामने था, हॉस्पिटल सामने था, क्राइम सीन सामने था, पुलिस के हाथ में था, लेकिन सच यह है कि कोर्ट ने बोला पैरा 26 में पहले ऑर्डर में कि नहीं, क्राइम सीन पर जो है कंटेमिनेशन के बाद स्थिति ऐसी बनी कि लगातार वहां की जो फैमिली है, जो विक्टिम की फैमिली है, उसको विश्वास नहीं है इनकी पुलिस पर।
ठीक है।
दूसरा, उनको लगता है कि वो जो फैमिली है वो मानती है कि ये अगर कोलकाता पुलिस इसको इन्वेस्टिगेट करेगी तो वो इस क्राइम सीन को चेंज करेगी, चीजों को बदलाव करेगी। कोर्ट बोल रहा है भाई, ये हम नहीं बोल रहे हैं, कोर्ट का सुनिए और प्लीज राजनीति बंद कर दीजिए।
तीन दिन से सीबीआई ने क्या किया? राजनीति आप कर रहे हैं।
सुरेंद्र राजपूत जी, सवाल यह है कि किस राज्य में रेप हो रहा है उसके आधार पर राजनीतिक पार्टियां अपना स्ट्रैटेजी तय करती हैं। ये आरोप मैं इसलिए आप पर लगा रही हूं क्योंकि हाथरस में डेलीगेशन आप भेजते हैं, ममता जी भेजती हैं, लेकिन जब कोलकाता में ऐसा कांड होता है तब कांग्रेस पार्टी कोई डेलीगेशन क्यों नहीं भेजती है? क्यों चार दिन के इंतजार के बाद इस देश के नेता विपक्ष कोलकाता के इस विभत्स कांड पर एक्स पर एक पोस्ट डालते हैं?
अंजना जी, तीन चार चीजें बड़ी साफ साफ हैं। पहली बात तो महिलाओं के प्रति अपराध पर अगर कोई भी शख्स किसी भी तरीके की राजनीति करे, वो पाप का भागी होगा, वो श्राप का भागी होगा और नरक का भागी होगा। बहुत साफ सी बात है, इसमें कहीं कोई न दो राय है, न लेना है, न देना है। नंबर एक। नंबर दो, जिस के नाम किसी भी राज्य में किसी भी तरीके से अगर महिला के प्रति अपराध होता है, कांग्रेस पार्टी उसका विरोध करती है। चाहे वो किसी समय अशोक गहलोत की सरकार थी, राहुल गांधी स्वयं गए थे करेली में, आपके, आपको भी याद होगा, आप लोगों ने वो भी किया है, वो क्या नाम शो भी किया था इस पर। महिलाओं के प्रति अपराध पर शून्य टॉलरेंस है उसकी। नंबर दो। न, नंबर तीन, सुनिए ना, अभी जाएंगे अगर जरूरत पड़ेगी तो जाएंगे।
कोलकाता क्यों नहीं गए? कोलकाता
जब केस सीबीआई को दे दिया, एक अपराधी पकड़ा गया है, उसके जरिए आप बाकी अपराधियों को पकड़िए, जो भी काम हो सकता है। जो कलकत्ता की जो सरकार है, ममता की सरकार है, शर्मनाक कृत्य है, उसमें कहीं कोई दो राय नहीं। लेकिन इस वक्त अपराधियों, अब क्या नाम, रेप की बात हो रही है। अभी शिवम भाई ने बड़ी अच्छी बात कही, इन्होंने कहा कि साहब जितने भी रेपिस्ट हैं, मैं सहमत हूं, दो दिन में उनको फांसी चढ़ा दीजिए। बंगाल का ये लोग बात करते रहे, अंकिता भंडारी की इन्होंने बात नहीं की, उत्तराखंड की, आज तक कुछ नहीं हुआ। अभी उसके बाद, अभी ये योगिता भी आ गई हैं, अभी उत्तराखंड में एक दूसरा केस हुआ एक नर्स के साथ, हम तो बोल भी नहीं पाते हैं। अभी तीसरा, अभी परसों एक केस हुआ है बिहार में, मुजफ्फरनगर में, आप भी पढ़े होंगे, वहां पर कैमरा नहीं गया है अभी।
इस देश में नौ औसतन नौ रेप केसेस रोज होते हैं।
जा, जा, सुनिए सुनिए ना, अब, अब देखिए, आप बोल बोल अरे बोलिए। अच्छा, इसका मतलब यह है कि नौ रेप केसेस रोज होते हैं तो सिर्फ बंग, क्या नाम, एक बंगाल के नाम पर बात, अरे रुकिए ना, पहले सुन लीजिए ना।
मैं ये नहीं कह रही हूं, don't mislead.
आप बताइए, पचास चाकू उसके प्राइवेट पार्ट में मारे हैं। मैं दलित लड़की है और वो भी नाबालिग है, ठीक है ना। आप मुझे बताइए कि दो दिन में उसके रेपिस्ट के लिए एक शब्द नहीं निकल रहा है भारतीय जन तो राजनीति जो कर रहे हैं ना ये लोग, ये लोग मूल रूप से चाहे किसी पार्टी का कोई अपराधी हो, चाहे किसी दल का कोई अपराधी हो, या अपराधी की कोई जात नहीं होती, धर्म नहीं होता, पार्टी नहीं, अपराधी अपराधी है, सबको कहीं ना कहीं जाने और अनजाने में बचाने की बात करते हैं। कन्नौज के अपराधी की बात कर लीजिए, कन्नौज में पहले दिन क्या किया, बड़ा हंगामा मचाया, सपा का नेता, सपा का नेता। जब इनका अगले दिन सुबेरे इनका वो जो भदौरिया है, वीर सिंह भदौरिया, कन्नौज का जिला अध्यक्ष, उसी सपा के नेता को कथित रूप से बचाने के लिए दो घंटा बैठा रहा थाने में, उस दिन से बंद। वो, वो बिटिया नहीं है तेरह साल की, उसकी सगी बुआ ले गई उसको, वो बिटिया नहीं है तेरह साल की, उसको नहीं दो दिन में फांसी होनी चाहिए। मेरा यह कहना है कि रेप पर प्लीज राजनीति मत कीजिए, उल्टी सीधी बात मत कीजिए। रेप रेप है, चाहे किसी पार्टी का, अगर हमारी पार्टी का कोई करे उसको, उस दरिंदे को भी उसी हिसाब से फांसी हो, अगर भाजपा का करे तो उसको भी फांसी हो, इसमें क्या दिक्कत है?
सत्यप्रकाश जी, सत्यप्रकाश जी, सत्यप्रकाश,
एक मिनट शिवम जी, इन्होंने बहुत अच्छी बात कही कि रेप पर राजनीति मत करिए। मतलब ममता जी जो चार घंटे दबाने की कोशिश कर रही ही उनको मान लीजिए, बिल्कुल मत बोलिए आप, दबाने की कोशिश कर रहे हैं पूरे रेप को मान लीजिए, कोलकाता का पुलिस कमिश्नर जो कह रहा है उसको मान लीजिए, सवाल मत पूछिए, राजनीति मत करिए महिलाओं के हक पर, महिलाओं पर अत्याचार हो रहा है उस पर सवाल मत पूछिए।
ये देखिए ममता जी पर आ गए, हम नहीं,
आपको पता नहीं, मैं नहीं जानता, रुक जाइए।
ये नहीं कहा हमने अंजना जी, ये मैंने नहीं कहा, मैंने कहा कि ममता को भी सजा दीजिए अगर वो बचा रही है तो।
आपका बिल्कुल कहा आपने, बिल्कुल कहा है, बल, बिल्कुल यही बिल्कुल कहा है।
मैंने बिल्कुल ममता को नहीं बचाया, ममता इस केस में आरोपी है, ममता की सरकार आरोपी है, ममता की पुलिस आरोपी है, मैं खुद कह रहा हूं इसको।
चलिए ठीक है, मैं अभी आता हूं। आपकी सरकार थी, इनकी सरकार थी, आप इनकी सरकार थी, आप लॉ के, अरे यार बोलने दीजिए सुरेंद्र
मैं तो कहता हूं उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश
ठीक है, पूरा करना, पूरा,
जी, आप पूरा बोल रहे थे, मैं सुन रहा था।
जी नहीं, आप गलत हमारे ऊपर
हाँ
नहीं गलत क्या, आप
इल्जाम लगा रहे हैं ना।
ठीक, ठीक है।
गलत गलत बोल रहे हैं।
नहीं नहीं, हम गलत नहीं, हम
अब अपनी बारी का इंतजार कीजिए, हाथ उठाइए, सब अपनी बारी का इंतजार करते हैं।
आप लोग लॉ के स्टूडेंट हैं और देश भी जानता है। इसमें कई पक्ष हैं। एक छावला रेप केस है, पढ़िएगा, फरवरी बीस सौ बारह कांग्रेस पार्टी की सरकार थी, देश के चीफ जस्टिस को तीन इक्कीस को बरी करना पड़ा। क्यों? पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन नहीं किया। मैं नहीं जानता सुरेंद्र जी कब से राजनीति में है, पढ़िएगा फरवरी बीस सौ बारह का पार्क स्ट्रीट का रेप केस, ममता बनर्जी का स्टेटमेंट, क्लब जाएंगी तो ऐसा घटना होगा, क्योंकि वो महिला रात में क्लब से वापस आ रही थी। सुजैन जॉर्डन, बाद में उसने अपना आइडेंटिटी रिवील किया निर्भया गैंग रेप के समय में। मैं मानता हूं रेप पर राजनीति नहीं करनी चाहिए, लेकिन जब जब कोई रेप छिपाएगा, जब जब कोई रेपिस्ट के साथ खड़ा होगा, हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा राजनीति करेगा, ये नहीं चलेगा। आपने बिहार की बात की, मैं गर्व से कहता हूं चौबीस घंटे के अंदर छह लोगों को गिरफ्तार कर जेल में डाला है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट को वेट किया जा रहा है, प्रोसिक्यूट होगा क्रिमिनल। अगर रेप केसेस को छह महीने के फास्ट ट्रैक कोर्ट में प्रोसिक्यूट करके सुप्रीम कोर्ट तक एक साल के अंदर पूरा नहीं किया जाएगा, जो नरेंद्र मोदी जी लाल किला से कह रहे थे, इसको रोकना बहुत मुश्किल हो रहा है।
कोलकाता में ममता बनर्जी की पुलिस दोषी है, मैं ये कहना चाह रहा हूं। पार्क स्ट्रीट से लेकर के आज तक उनकी मानसिकता वही है, तो सवाल तो उठेगा। और छावला रेस केस में कांग्रेस पार्टी बताए कि कैसे तीन एक्यूज्ड सुप्रीम कोर्ट से बरी हो गया।
मैं बताती हूँ आपको कैसे। अंजना जी, आप और हम तो जुड़े हुए हैं निर्भया केस से और हम समझते हैं कि पूरी की पूरी कहानी, चाहे कोई भी पार्टी है, चाहे कांग्रेस है, बीजेपी है, जेडीयू है, सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, किसी को महिला सुरक्षा की नहीं पड़ी है।
सब बात है।
और आप जो ये बता रहे हैं, ये जो ममता बनर्जी, राजनीति तो आप खेल रहे हैं, क्योंकि अगर बिहार
अरे सवाल पूछना
आप
की स्थिति
राजनीति लगता है तो पूछेंगे।
मुझे एड्रेस कीजिए, एक सेकंड प्लीज, मुझे एड्रेस कीजिए।
खराब है, बिहार की स्थिति खराब है, ये बिहार की बात करें, बिहार के आंकड़े ये क्यों दूसरों में डालते हैं?
दो
राजनीति तो ये करते हैं, कोई कंपटीशन थोड़ी ना है कि मेरे यहाँ ज्यादा बलात्कार हुए या तेरे जहां यहाँ ज्यादा बलात्कार हुए। आप अपनी अपनी स्टेट संभालिए, मुख्यमंत्री चुने गए हैं, पूरी जनता ने आपको वोट दिया है, आपको टैक्स पेयर से हम सैलरी देते हैं, अगर आपसे नहीं संभल रहा तो सत्ता को छोड़ दीजिए। सत्ता को भोगने के लिए नहीं आए आप, जनता को की सेवा करने के लिए, बच्चियों को बचाने के लिए आए हैं।
हाँ वो देखा है दिल्ली में आपने सत्ता छोड़ दी थी।
आप मत बोलिए, आप मत बोलिए,
निर्भया गैंग रेस में इस्तीफा हो गया था गृह मंत्री का, एक पुलिस कमिश्नर नहीं हटा निर्भया गैंग रेप में। नीरज कुमार बैठा रहा अपनी गद्दी पर।
बस कंपेयर करते रहिए।
छावला रेप केस में भी आपने पुलिस कमिश्नर नहीं हटाया, ममता बनर्जी उस पुलिस कमिश्नर के साथ बैठी है।
तो आप जस्टिफाई कीजिए बिहार में जो हो रहा है अच्छा हो रहा है। मुझे बात ही नहीं करनी है ऐसे इंसान से, क्या ऐसे इंसानों से क्या बात
क्या बात कर रहे हैं आप लोग?
अंजना जी, ये निर्भया केस को लेकर के आज की डेट में क्या बंगाल पुलिस क्या नाम उस अपराधी को बचाएगी?
करेंगे, ऐसे नेताओं से।
ये लोग बिहार वाले अपराधी को बचाएँगे? क्या नाम शिवम भाई लोग उत्तर प्रदेश के अपराधी को बचाएँगे क्या, या उत्तराखंड के अपराधी को बचाएँगे अंकिता भंडारी
हम तो गिरफ्तार कर चुके और प्रोसिक्यूट भी हो जाएगा।
शिवम शिवम त्यागी, क्या तरीका होगा अगर प्रधानमंत्री लाल किले के प्राचीर से कहते हैं कि हमें अपराधियों के मन में खौफ पैदा करना है, वो कैसे होगा?
वाले? दो दिन में कह रहे थे, एक साल हो गया अंकिता भंडारी पर।
क्योंकि कोलकाता से लेकर हाथरस कांड, हाथरस कांड से लेकर अंकिता भंडारी से लेकर देश भर में बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं और जिसके दामन में देखो सब एक ही दिखाई देते हैं।
सबके में है दाग।
अंजना जी, नवाज देवबंदी ने एक शेर कहा है कि जलते घर को देखने वालों फूस का चप्पर आपका है, आपके पीछे तेज हवा है, आगे मुकद्दर आपका है। उसके कत्ल पे मैं भी चुप था, मेरा नंबर अब आया, मेरे कत्ल पर आप भी चुप है, अगला नंबर आपका है, आपका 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 मेरा। करिए what अबाउटरी, what अबाउटरी करिए। मैं बात करूँगा अगर बंगाल की तो वो तुरंत लेकर आ जाएँगे कि कन्नौज, फिर मैं उसके बाद कुछ होगा तो बहन लेकर आ जाएँगे कि दिल्ली, उसके बाद फिर कहेंगे उत्तर प्रदेश। करिए व्हाट अबाउटरी। जिस दिन आपके घर में आकर ये स्थितियाँ बन जाएगी तब समझ में आएगा आपको ये। जब आपके मां बाप इस तरीके से रोएँगे तब समझ में आएगा आपको ये। व्हाट अबाउटरी करिए। लेकिन एक केस को लेकर अगर बात करें, कहते नहीं नहीं वहाँ भी तो हुआ था, नहीं नहीं ऐसा भी तो हुआ था, वैसा भी। अरे जो हुआ है सामने आँखों के भाई। एक बेटी जिसके पैर एक एक तरफ था बिस्तर का और दूसरा दूसरी तरफ, आप उस पर बात करने को तैयार नहीं है। A man ejaculates 3 to 4 ml semen, 150 ml semen मिला है उसके इंटरनल पार्ट्स पर। किसकी बात कर रहे हैं भाई, बात करिए ना इसकी। और इन्होंने कहा कि चीफ आपकी ज़िम्मेदारी होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए। आज बीजेपी स्पोक्समैन हम तो कह रहे हैं कि भाई दीजिए इस्तीफा, दीजिए, मत दीजिए इस्तीफा, आप कम से कम ऑन तो कीजिए, ज़िम्मेदारी तो लीजिए।
कहिए तो सही, हाँ जिम्मेदारी है। और आप ये बार बार, मैं राजनीति में नहीं जाना चाहता और रेप राजनीति का विषय है भी नहीं, लेकिन ये सच्चाई है। आपका जो राहुल जी का पांच दिन बाद बोलना है ना, ये बताता है कि आप उसको लेकर कितना सेंटिमेंट्स में है। अखिलेश यादव का अभी तक एक ट्वीट नहीं है इस विषय पर, बताता है कि वो इस बारे में कितने सेंटिमेंटली जो है इन्वॉल्व है। दुनिया की कोई ताकत मुझे नहीं रोक सकती हाथरस जाने से। राहुल गांधी, क्यों भाई डीजल पेट्रोल कम पड़ गया क्या अब आपके हवाई जहाज में? आप कहो तो इस देश की महिलाएं भरवा देंगी, चले जाएं एक बार। ट्वीट करने में इनके हाथ पैर टूट रहे हैं और आकर कहते हैं कि नहीं नहीं हम तो इक्वली रिस्पॉन्सिबल हैं। मैं मानता हूं कि कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने की आवश्यकता है। इस देश के प्रधानमंत्री को इस चीज के लिए जाना जाएगा कि चाहे बहुत छोटी सी चीज हो हमारे लिए टॉयलेट और चाहे बहुत बड़ी चीज हो बलात्कार, वो हर चीज पर इस देश के सबसे बड़े मंच से बोलते हैं। क्या आप में इतनी ताकत है कि आप डिस्कस करने के लिए तैयार हो? क्या आप में इतनी ताकत है कि ममता बनर्जी का नाम तक ट्वीट में लिख दो? भाई
दुविधा में फंसे लोग और सुविधा में फंसे लोग और करते हैं बात जंगल के गमले में उगे लोग। हम तो कहते ही नहीं है कि भाई राजनीति करो, पहले जनता दल यूनाइटेड वाले और भाजपा वाले तय कर लें राजनीति करनी है कि नहीं करनी, दोनों साथी हैं।
करते हैं सीधा।
क्या नाम ये कह रहे हैं जनता दल यूनाइटेड वाले राजनीति करनी है, शिवम जी कह रहे हैं नहीं करनी है। हम एक चीज कहते हैं साफ साफ, आज की डेट में इस समय बंगाल पर बात नहीं हो रही, महिलाओं के प्रति अपराध पर बात हो रही है। और महिलाओं के प्रति अगर अपराध पर बात होगी तो पूरे देश की महिलाओं के प्रति अपराध पर बात होगी, खाली बंगाल के अपराध पर या उत्तराखंड के अपराध पर बात नहीं होगी, सब पर बात होगी। क्यों नहीं होगी?
मैं टेन सेकेंड्स में जवाब दे दूं।
आप अंकिता भंडारी को दो साल हो गए हैं, कम ब्रूटल था, इसका मतलब यह हो गया कि ब्रूटलिटी की एक सीमा होगी तब जाके भाजपा उस पर कोई बयान देगी।
नहीं।
ब्रूटलिटी की एक सीमा होगी तब उत्तराखंड की उस नर्स के ऊपर बात होगी। ब्रूटलिटी की एक सीमा से पार जाएगा तब जाकर के बिहार की उस बच्ची पर बात होगी।
नहीं,
और ब्रुटलिटी की एक सीमा होगी तो वो तेरह साल की लड़की नवाब यादव ने जिसके साथ गलत काम किया है तब बात होगी जाकर के। खाली खाली जो है सिर्फ
जिसको आप वो, जी, एक, एक सेकेंड, जिसको आप वॉटअबाउटरी कह रहे हैं वो दरअसल आपकी नीयत के सामने आईना है।
क्या बात करते हैं,
आप कह रहे हैं, आप कह रहे हैं कि इसका केस में वॉटअबाउटरी मत करो, लेकिन नीयत तो आपकी आंकेंगे ना। हम तो देखेंगे ना कि आपकी नीयत कैसी थी जब अंकिता भंडारी केस हुआ, आपकी नीयत कैसी थी जब हाथरस
बताएं ना ये लोग
हाँ मैं बता तो
केस हुआ, आपकी नीयत कैसी थी।
अंकिता भंडारी पे निर्भया पर चले जाते हैं, वो पता नहीं
अरे प्रभु,
मैं बता रहा हूं।
कौन सा। जी I am
मैं प्रश्न,
अरे वो मुझसे एड्रेस कर रहे हैं भाई, रुक जाइए, इतनी भी क्या
sorry, हाँ सर, हाँ।
आपकी नीयत कैसी थी जब उन्नाव का कांड हुआ, आपकी नीयत कैसी थी जब महिला खिलाड़ियों ने बृजभूषण शरण सिंह, तो वो नीयत के सामने आईना है, वो वॉटअबाउटरी नहीं है।
जल्दी है जी। मैं हर नीयत पर जवाब देने के लिए तैयार हूं। मेरे देश में भारतीय जनता पार्टी की किसी भी राज्य सरकार में अगर बलात्कार का केस हुआ और वो विषय बना तो मेरे भारतीय जनता पार्टी के किसी भी मुख्यमंत्री का कोई एक ऐसा मार्च दिखा दीजिए निकलकर छोड़कर आ गए हो, कोई ऐसी स्थिति बता दीजिए। नहीं भाई, हम प्लीज बीच में मत बोलिए, हम एक्नॉलेज कर रहे हैं, हम कह रहे हैं।
कठुआ, अंजना जी याद दिला रहा हूं, कठुआ
और मैं वॉटअबाउटरी क्यों कह रहा हूं, हर केस इतना ही महत्वपूर्ण है। हर नौ से दस मिनट में इस देश में एक बलात्कार की घटना होती है। इनका जो इंटेंशन है वो गलत है। अब उठाकर बीच में बाकी सारे केसेस को लाए, लाइए, हर रोज बात कीजिए रेप पर, मैं तैयार हूं, करिए ना प्लीज करिए, लेकिन RG
कर रहे हैं भाई, नहीं कब नहीं,
तौसीफ साहब,
लेकर आए कि
अंकिता
साहब
डिरेल करना है, बंगाल से डिरेल करके उत्तर प्रदेश ले जाइए, बंगाल से डिरेल करके बिहार ले जाइए, हर चीज पर बात कीजिए, रोज कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
भंडारी पर नहीं किया, पूरे उत्तराखंड को हमने आंदोलन किया, पूरा उत्तराखंड आंदोलित हुआ, बिहार आंदोलित हुआ,
अरे प्लीज
तौसीफ साहब,
हाथरस आंदोलित हुआ।
तैयार है बात करने के लिए, करिए ना।
बात कहां कर रहे हैं आप?
जहां पर मैंने प्रश्न पहला किया था कि एकमात्र महिला मुख्यमंत्री हैं और हम सब ये उम्मीद कर रहे थे कि इस केस के आने के बाद इंसाफ होगा, लेकिन कोलकाता पुलिस सवालों के घेरे में रही, प्रिंसिपल को फॉरेन रीइंस्टेट कर दिया गया, प्रिंसिपल का स्टेटमेंट ही नहीं लिया कोलकाता पुलिस ने। मेरा प्रश्न आपसे ये है कि इस तरह की परिस्थितियों में सवाल तो ये उठता है ना कि आप न्याय चाहते हैं या छिपाना चाहते हैं, उसको भी छोड़िए, पद यात्रा निकाल रहे हैं जबकि पुलिस आपकी है, अभी भी एक हजार लोगों ने हमला कर दिया, हाईकोर्ट कह रहा है कि हॉस्पिटल बंद कर दें। उसके बाद तीसरे पेज पे आइए, वाम और राम ने किया है, तो मजाक चल रहा है ये।
यस,
वाम और राम ने किया तो आपकी पुलिस क्या कर रही थी? और वाम कौन है और ये राम कौन है? किसी पार्टी को राम क्यों बना रही है वो? छोटा सा जवाब।
देख, देखिए अंजना जी, लगभग 19 या 20 केसेस दर्ज किए हैं पिछले दो साल में सीबीआई ने बंगाल में, और केवल दो या एक कन्विक्शन हुआ है। तो ये सवाल बिल्कुल लाजिम है कि सीबीआई ने जब इस केस को अपने हाथ में लिया है तो वो क्या बीजेपी के इशारे में सिर्फ राजनीति करना चाहती है या न्याय दिलाना चाहती है?
वाम राम कहना क्या है सर?
न्याय का, न्याय का
वाम राम कहना क्या है? पॉलिटिक्स है या भजन है या न्याय है, क्या है?
नहीं, उसे उसे पॉलिटिसाइजेशन से रोकना है। एक जेन्युइन, एक लेजिटिमेट प्रोटेस्ट जो डॉक्टर्स कर रहे हैं हॉस्पिटल में, उसमें ये कौन लोग हैं जो घुस करके उनको मारपीट करते हैं और प्रोटेस्ट को, पूरे के पूरे प्रोटेस्ट को डिलेजिटिमेट कर देते हैं वहां पे। भाई अगर ममता बनर्जी आज रैली निकाल रही है, ये उनका मांग है कि आप इमीडिएट ट्रायल स्टार्ट करो और फांसी में डालो। आपके पास ऑलरेडी एक अक्यूज्ड है, बाकी Accused को आप जवाब दे ही दो।
Can I please have 5 seconds?
सीबीआई ने, सीबीआई के हाथ में पिछले तीन दिन से मैटर है, आप बताइए CBI day to day update दे कि किसको अरेस्ट किया, किसको समन किया, क्या मटेरियल उन्होंने कलेक्ट किया, आपका आपका इंटेंशन क्या है, आपकी नीयत क्या है। आप ठीक से फिर से अंकिता भंडारी के तरह रास्ते में जाना चाहते हैं, आप फिर से उसी रास्ते में जाना चाहते हैं कि इसको ठंडे बस्ते में डाल दिया जाए। प्रधानमंत्री ने पूछा कि कैसे न्याय दिया जाए, कैसे डर पैदा किया जाए। ममता बनर्जी ने जवाब दिया है कि डर देने का तरीका है फांसी में डालो, एक अल्टीमेटम दो कि इतने अंदर सीबीआई कंक्लूड करे।
एक बात के लिए, ए, ए, एक बात के लिए, एक, एक बात के लिए तो मैं दाद देना चाहती हूँ, मैं सही हूं तो पेशे से आप वकील ही हैं। एक बात की मैं दाद देना चाहती हूँ, इंसाफ में कोलकाता पुलिस ने जो भी किया हो, लेकिन मामले को पलटना कैसे है इसमें आप लोगों ने महारत हासिल की हुई है। गजब, ताली बजनी चाहिए सही में। ये पॉलिटिक्स कहाँ इंसान को घुमा के पहुंचा देता है ना, मतलब कमाल की चीज है। इनिशियल वॉचिंग, डॉक्टर कह रहा है कि जिस परिस्थिति में मिला है और जिस सीमन की बात हो रही है कि ये गैंग रेप लग रहा है, कुछ कोलकाता पुलिस को नहीं दिखा ना, बॉडी उस हाल में दिखा। क्या बात कर रहे हैं?
नहीं, एफआईआर जो एफआईआर जो लॉन्च हुआ है ताला पुलिस के स्टेशन में, देखिए सोशल मीडिया में ये बहुत फैलाया गया और अभी भी है कि सुसाइड की बात की गई, ठीक है, अननेचुरल कॉज, अननेचुरल डेथ का एक कंप्लेंट रजिस्टर हुआ, लेकिन जो एफआईआर हुआ वो रेप एंड मर्डर का ही हुआ।
हाँ, लेकिन फिर फैलाया गया, आपको सुनाओ परिवार को क्या कहा था? आपको सुनाओ परिवार को क्या कहा था? हाँ,
और पंद्रह पंद्रह बारह घंटा के अंदर में इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट होने के बारह घंटे के अंदर में अक्यूज्ड को अरेस्ट किया गया एविडेंस के बेसिस पे।
उतना देखने के बावजूद,
सैंतीस पीपल को, सैंतीस लोगों के खिलाफ समन इशू किए थे कोलकाता पुलिस ने।
अच्छा एक सेकंड, एक सेकंड, आपने आपने एक एक सेकंड, एक सेकंड, अच्छा हुआ आप नोट करके लाए कोलकाता पुलिस ने क्या क्या किया। एक सिंपल सवाल पूछती हूँ, आप तो लॉयर हैं, अगर बच्ची का शरीर के दोनों पैर अलग अलग हिस्सों में, जैसा कि उसकी माँ बना रही, एक बार जरा सुना देते हैं इनको, फिर से फिर से सुनाइए इनको, और ये पूछिए कि कोलकाता पुलिस ने फिर कंप्लेंट अननेचुरल डेथ का लिखने की हिम्मत कैसे की। आप जवाब दीजिएगा, सुनिए इसको।
करीबन साढ़े दस बजे मेरे पड़ोसी को मैं चीखते बिखलाते हुए, रोते हुए मुझे वो लिपटती है और कहती है कि सब कुछ खत्म हो गया। मैंने कहा क्या हुआ? नहीं, मेरी लड़की ने सुसाइड कर दिया है, ये खबर आई है हॉस्पिटल से। मैंने कहा सुसाइड किसने कहा, कैसे? बोले नहीं, उन्होंने कहा कि ये सुसाइड हुआ है। हम चार जन, मिस्टर मिसेस, हम और हमारे एक और कर्मचारी, हम जब जाते हैं वहां हमको तीन घंटा खड़े रखा। एक पेरेंट्स जिनकी बच्ची 31 इयर्स ओल्ड की ऐसी खत्म हो जाती है, उनको तीन घंटा खड़ा रखा और ये हाथ जोड़ती रही, माँ बाप हाथ जोड़ते रहे, हमें एक बार दिखाओ, हमारी बच्ची का मुंह एक बार दिखाओ। हमको नहीं दिखाया गया। तीन घंटे तक खड़े रहने के बाद ये दोनों हस्बैंड वाइफ अंदर जाते हैं सेमिनार रूम में और ये पापा अपनी बिलक, अपने dead body of the girl जिसके मुंह में खून था, फोटो खींच के लाके मुझे दिखाते हैं। उन बच्ची का शरीर में कोई कपड़ा नहीं था, पैर दोनों राइट एंगल में मिला गया, राइट एंगल में एक पांव बेड के इस तरफ, एक पांव बेड के इस तरफ मिला गया। जब तक पेल्विक गर्डल नहीं टूटता है, इस तरह दो पांव को नहीं चीरा जा सकता है। चश्मे चश्मे को कूटा गया जिसके वजह से आंखों से खून निकल गया। गले में गले में हाथ गला दबाकर मारा गया। और पूरा ये जो मैं बोल रही हूँ ये पूरा पोस्टमार्टम रिपोर्ट में वायरल हुआ है, आप लोग कृपया देखिए, ये कोई मनगढ़ंत नहीं है।
तौसीफ साहब, <clears throat> तीन प्रश्न हैं आपसे, पॉइंटेड जवाब दीजिएगा। <clears throat> पहला प्रश्न है कि इसको अननेचुरल डेथ बता के परिवार वालों को सुसाइड बताने वाली पुलिस के खिलाफ ममता बनर्जी ने क्या किया है? दूसरा हिस्सा मेरे प्रश्न का यह है कि चार घंटे में उस संस्था के प्रिंसिपल को रीइंस्टेट क्यों किया गया? और तीसरा प्रश्न मेरा यह है कि आंदोलनकारी छात्रों पर इतना बड़ा हमला हो गया, आपकी पुलिस उसको रोकने में नाकाम रही, आपकी पुलिस कर क्या रही है? क्यों गृह मंत्री ममता बनर्जी उनको डिफेंड कर रही हैं?
देखिए अंजना जी, ये जो केस है ये हैवानियत का केस है और यही वजह है कि इसकी नहीं, मैं आ, आप मैं आप आप कोलकाता पुलिस के बारे में पूछ रही हैं।
Don't tell us, sir. I don't want to. I don't want to hear this from you. Please, sir. I request. I, I respect you a lot. मैं बता रही हूँ सर, मत बताइए ये सब घिसी पिटी बातें ना, हैवानियत, बर्बरता, इसको रखिए आप लोग अपनी जेबों में।
नहीं, ये ये आप
जिस पुलिस ने ये किया उसके खिलाफ ममता बनर्जी ने क्या किया ये आप
अरे बताइए ना, कुछ नहीं किया।
कोलकाता कोलकाता पुलिस आज कटघरे में उसे कोई डिफेंड नहीं कर रहा। जो ऑफिसर्स उस वक्त मौजूद थे, जो ऑफिसर्स नहीं, ये तो ये तो जो उनके इन्वेस्टिगेशन में जिन लोगों ने जिन लोगों को उन्होंने समन किया, जिनको अरेस्ट किया, वो मैंने बताया।
आप बता रहे हैं ना सर क्या क्या किया कोलकाता पुलिस,
लेकिन जो ऑफिसर्स उस वक्त मौजूद थे कि ये सुसाइड का केस कह करके बुलाया गया और जो जो हॉस्पिटल अथॉरिटीज जिन्होंने कंप्लेन नहीं लॉन्च किया, वो सब आज कटघरे में मौजूद है और उन सब के खिलाफ ममता बनर्जी ने मांग की है कि इन्हें वही सजा दी जाए जो अक्यूज को सजा दी जाएगी।
सीएम मांग कर रहा है सजा कोई और देगा।
इन्हें इनके ऊपर में इन्वेस्टिगेशन करना है, बिल्कुल जेल में डालना है।
अरे आपको एक्शन लेना है, उसको हटाना है, जेल में डालना है।
और ममता बनर्जी ने बोला था, ममता बनर्जी ने बोला था कि कोलकाता पुलिस को आप रविवार तक का वक्त दीजिए।
डालेंगे कब? कब डालेंगे? बहाना मत बनाइए इस पर।
हाई कोर्ट ने उन्हें सीबीआई को दिया, कोई कोलकाता पुलिस ने उसकी कोई कोई अपोजिशन नहीं की है, ममता बनर्जी ने उसके खिलाफ नहीं गई।
ताकि सारे सबूत मिटा दे। अरे हाई कोर्ट ने कहा कि अब अगर सीबीआई को केस नहीं गया तो कोलकाता पुलिस सारे सबूत मिटा देगी, कोर्ट में जज कह रहे हैं।
नहीं, देखिए अंजना जी, अंजना जी, परिवार वालों के सामने पोस्टमार्टम हुआ, वीडियो रिकॉर्डिंग के साथ हुआ, हाथरस की तरह बॉडी को रातों रात तेल चाल छिड़क करके जलाया नहीं गया। ये ममता बनर्जी के कोलकाता पुलिस ने ये सारे सबूत रिकॉर्ड करके हैंडओवर किए सीबीआई को। सीबीआई पिछले चार दिन से क्या कर रही है, वो किन किन लोगों को बुला रही है, कोलकाता पुलिस के किन अफसर के खिलाफ उन्होंने
मीडिया नहीं होती ना।
ठीक है, चलिए मुझे दो तीन सवाल बच्चों के लेने दीजिए जल्दी से।
नाम कटघरे में लाया है, आप जवाब दीजिए और उन्हें सस्पेंड किया जाएगा।
सर मेरा सवाल ये है कि आ, क्या सरकार को ये लगता है कि हम लड़कियों को एक पद यात्रा चाहिए अपने जस्टिस के लिए? क्या आ, बस एक रैली या चल पद यात्रा करने से हमें इंसाफ मिल जाएगा? एक ऐसा स्टेट जिसकी सीएम खुद एक महिला है, उनके साथ वहाँ पे अगर ऐसी चीज़ें हो रही हैं महिलाओं के साथ, तो क्या हम सेफ फील करेंगे वहाँ पे?
कभी भी।
एक साथ जवाब दीजिएगा।
जो भी हुआ, अक्यूज बोल रहा है कि आप मुझे कैजुअली कि आप मुझे हैंग कर दो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस बात से ये पता चलता है कि उसे पता है कि हमारा जस्टिस सिस्टम कितना स्लो है, कि उसे कोई फर्क ही नहीं पड़ता। तो हम कब तक ये ब्लेम गेम खेलेंगे और एक्चुअली जस्टिस लेंगे?
मेरा सवाल टीएमसी से है कि इतनी बड़ी इतनी बड़ी घटना के बाद जो टीएमसी और बंगाल पुलिस ने जो लिपापोती की कोशिश की है, उसके बाद मेरा आपसे, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि आपको किसका डर है जो आप अपराधियों के खिलाफ कार्यवाही नहीं कर पाते?
सर आपने बोला कि
नीचे आ जाइए। हाँ नीचे आइए।
सर आपने बोला कि इनको ऐसे ऐसे एक्शन लेना चाहिए पश्चिम बंगाल वाले केस में।
हाँ नीचे आइए, आप लोग चले जाइए।
जब आईआईटी बीएचयू का केस हुआ था सर, तो एक्यूज्ड को अरेस्ट होने में दो महीने लगे थे, वो खुद बीजेपी आईटी सेल का मेंबर था। तो सर जब वो आपका खुद का था तो आपने इतना जल्दी एक्शन क्यों नहीं लिया? उसमें भी तो प्रोटेस्ट हुआ था।
मैं जवाब दे सकता हूँ
नहीं, एक साथ, एक साथ सवाल नहीं,
अभी आ, हम लोग 78 इंडिपेंडेंस मनाए और इसमें हम विमेन एम्पावरमेंट की बात करते हैं, अभी तक हमने क्या किया अभी?
नीचे आइए। ठीक है,
सर मेरा बहुत सरल सवाल है। जैसे हम बात कर रहे हैं यहाँ पर महिला सुरक्षा की, तो ना केवल बलात्कार बट ये जो आधी हत्या हो रही है, ऑनर किलिंग हो रही है, एसिड अटैक हो रहे हैं, तो हमारी सरकार इन महिलाओं की सुरक्षा कैसे सुनिश्चित करेगी?
ठीक है, आखिरी के दो सवाल।
हाँ, आप, आप लोग जो ये बलात्कार के मुद्दे पे जो राजनीति नहीं, गंदी राजनीति खेल रहे हैं, ठीक है, इसे छोड़ के आप लोग इसके विरुद्ध, इसको रोकने के लिए कौन से ऐसे कदम उठाना चाहिए, इस पे आपको चर्चा करना, नहीं कि ये कि आपके बिहार में कहो, मैं भी बिहार से हूँ, हमें जस्टिस से ज्यादा ये चाहिए कि हमें एक ऐसे नियम होना चाहिए पूरे देश में जो कि अगर बलात्कारी है तो उसे तुरंत एक ऐसा ये दे कि उसके लिए दूसरे आ, क्या कहते हैं लोगों के लिए ना वो एक एग्जाम्पल के तौर पे ये हो कि अगर मैं ये करूँ तो मुझे भी यही चीज मिलेगा।
हाँ, और इसीलिए जस्टिस इंपॉर्टेंट है। आइए,
सर जैसा कि आपने बताया कि संजय रॉय जो सिविक वॉलंटियर है, तो सर उन्हें पुलिस डिपार्टमेंट ही तो सिलेक्ट करता है सर, और पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर सिलेक्ट करने के बाद भी और उस पर चार डिवोर्स के केस फाइल है और वो पोर्नोग्राफी कंटेंट देखता है और ये सारी चीज़ें उस पर है, तो सर उस पर क्या कहना चाहेंगे? लॉ एंड ऑर्डर कितना खराब है कोलकाता पुलिस डिपार्टमेंट में?
ये आपने असल सवाल पूछा है।
सर मेरा सवाल बस इतना है कि अगर रेप जैसे सर ने अभी बोला रेप जैसे केस की आखिरी पनिशमेंट डेथ होनी चाहिए, तो हमारे ही देश में रेप जैसे केस को सुसाइड बोल दिया जा रहा है, राजनीति खेली जा रही है, तो हमें क्या करना चाहिए? वेट करना चाहिए गवर्नमेंट की तरफ से कि हमें अब न्याय मिलेगा, या सालों वेट करना चाहिए कि हाँ अब न्याय मिले? और सर अगर मैं आप पर्सनली, मेरा सवाल आपसे, आप डिफेंड कर रहे हो इस रेप, अगर आपकी खुद की सिस्टर या डॉटर किसी के साथ, तो आप सर इस केस को डिफेंड करते हैं ऐसे?
देखिए, पहली बात तो ये कि ना
ये रॉय जो था, जो आरोपी है इसमें, वो एक पॉलिटिकल अपॉइंटी है। सिविक वॉलंटियर्स कैसे अपॉइंट होते हैं ये आपको भी पता है। तो प्रश्न बहुत सीधा है और ये पहला नहीं है, वो रिपीट ऑफेंडर ऐसे इश्यूज में रहा है।
बावजूद इसके क्यों उसे रहने
देखिए, सिविक वॉलंटियर का मामला काफ़ी दिनों से चल रहा है। वो एक उसमें बिल्कुल कंट्रोवर्सी रहा है कि उसे कैसे अपॉइंट किया जाता है, कितनी स्क्रूटनी की जाती है और क्या प्यूनिटिव एक्शन लिए जाते हैं। इस पे तो कोलकाता पुलिस को ज़रूर ध्यान देना चाहिए, ये तो मेरी भी समझ है। आपने बिल्कुल, मेरी बहन ने पूछा था कि ये जो रेपिस्ट है, जो जो, जो अभी पुलिस के गिरफ्त में, वो कहता है हंसते हुए कि मुझे फांसी में डाल दो, तो क्या उसे डर नहीं है? हमारे सिस्टम का आपने बिल्कुल सही कहा कि शायद उसके मन में डर नहीं है, शायद वो जानता है कि कोर्ट तो है। निर्भया के केस में हम भी हमने देखा कि कोर्ट शायद उन्हें काफी लंबा टाइम ड्रैग कर देगा और उसे फांसी नहीं मिलेगी, और सिर्फ केवल यही वजह है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दा है कि मांग है ममता बनर्जी का। आप ये ना समझें कि वो सड़क में उतर रही हैं, कोई ड्रामा कर रही हैं जैसा बीजेपी वाले कर रहे हैं, क्योंकि बीजेपी वाले खुद भी सड़क में उतरते हैं, बाम वाले खुद भी सड़क में उतर रहे हैं।
कांग्रेस वाले भी कह रहे हैं, कांग्रेस वाले भी कह रहे हैं।
तो मांग ये है कि आप जो आपके पास में ऑलरेडी अक्यूज्ड है उसके खिलाफ आपने क्या इमीडिएट एक्शन लिया, ये एक्शन जो है सीबीआई को लेना है और यही डिमांड ममता बनर्जी की है, क्योंकि आज चार्जशीट सीबीआई को फाइल करना है, trial speed day to day trial उनको करना है।
ठीक है, बीएचयू कांड, ठीक है। एक तो सीबीआई कब तक न्याय दिलाएगी, क्या आप डे टू डे हियरिंग कराएँगे, क्या हम उम्मीद करें कि जल्दी इसमें न्याय मिलेगा या सिर्फ पॉलिटिक्स में तेजी दिखाएँगे, वेट करेंगे कि मामला लोग भूले फिर देखते हैं। दूसरा, ये व्हाट अबाउटरी नहीं है, ये बच्चा भी पूछ रहा है, बीएचयू कांड में महीनों तक उस उनको वो मध्य प्रदेश में जाके काम कर रहा था, पूरी दबाने की कोशिश हुई थी
मैं दस सेकंड लेना चाहूँगा, फिर आपका भी जवाब दूँगा। एक बात तो है, ये उनको सुनने के बाद मुझे एक चीज तो समझ में आ गई कि महिलाओं की जिंदगी, बच्चियों की जिंदगी मुश्किल तो है। टी शर्ट छोटी है क्यों है, क्लेवेज दिख रहा है क्यों है, रात को अकेले घूम रही हो क्यों है, गाड़ी में कैब वाले के साथ अकेले हो क्यों हो, क्यों ऐसे अनजानों से बात कर लेते हो, क्यों ऐसे रेस्टोरेंट में बैठ के अकेला खाना खा लेते हो। दिक्कत तो है, क्योंकि उन्होंने जवाब तो दिया, कहते हमने बेटी का पोस्टमार्टम का वीडियो रिकॉर्ड करके बाकायदा सबूत मिटा के दो हिस्सों में फाड़ के उसको उसके घर वालों को दे दिया। देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद साहब, आपने शरीर दे दिया, ये बहुत बड़ी बात कर दी। यही मानसिकता है जो यहां पर लगती है। अब मैं बीएचयू वाले सवाल पर आता हूं आपके। मैंने जब शुरुआत में कहा था कि मुझे ऐसा लगता है, मैं ऐसा मानता हूं और ऐसा होना चाहिए कि किसी भी हाल में कैपिटल पनिशमेंट है, और इस तरह का दरिंदा जो ये कहता है कि आपको हैंग करना, हैंग, हैंग भी छोड़िए, अगर इस तरह के लोग हैं इनको तो कैस्ट्रेट करके उस हालत पर पहुंचा दीजिए जब तक खुद तक सुसाइड ना कर लें।
कि ऐसी चीजों पे सिर्फ इमोशंस को स्टर करके नहीं होगा कि उसके साथ ये कर दो वो कर दो। सवाल है कि कन्विक्शन हो और उसके बाद से पनिशमेंट मिले जो जिसका प्रावधान कानून में है, जो कानून में प्रावधान है।
जो प्रधानमंत्री चाहते हैं।
बिल्कुल कन्विक्शन होगा, सीबीआई इसीलिए इन्वॉल्व हुई है। वो वही राज्य है, आपको याद होगा, जो सीबीआई को घुसने के लिए भी आ, हंगामा करने लगते थे, धरने पर बैठ जाती थी ममता बनर्जी।
फिर से वही बात,
हम उसमें सबसे जल्दी इन्वेस्टिगेशन करेंगे और एक मिसाल पेश करेंगे इस देश के सामने कि हां,
फिर से वही बात।
कब करें जल्दी का
अगर लोग चाहे, अगर एजेंसीज चाहे, अगर
ठीक,
डेफिनेशन क्या है?
सरकार चाहे तो इंसाफ हो सकता है।
सत्यप्रकाश जी, सत्यप्रकाश
वो नहीं चाहते थे।
मैं शिवम जी से थोड़ा असहमत हूं, सारी बात कह गए, बीएचयू पे कुछ नहीं बोला, ये ठीक नहीं था।
मैंने बोला, सुना नहीं आपने।
बीएचयू के जो घटना हुई ना, बेहद दर्दनाक घटना हुई थी, पिस्टल के नोक पर रात में एक आईआईटी की लड़की के साथ दो महीने रेपिस्ट गायब।
किसी भी राज्य में हो, मेरी सरकार के राज्य में क्यों ना हो, हर बलात्कारी को सजा पुख्ता होनी चाहिए, फास्ट ट्रैक होना चाहिए, फास्ट ट्रैक कोर्ट।
सहमत।
निर्भया वाले मसले में भी दिल्ली में फास्ट ट्रैक कोर्ट हुआ, लेकिन क्या दिक्कत आई कि उसमें बहुत सारे पेच हैं ऐसे कि सात साल लग गई सजा होने में। छावला रेप केस में बरी हो गए तीनों के तीन। राज बल्लभ यादव बिहार में एक सरकार का मंत्री हुआ करता था, नीतीश कुमार सरकार ने उसको फास्ट ट्रैक कोर्ट में प्रोसिक्यूट किया।
ठीक ठीक है।
तो सरकार अगर मुस्तैद हो तो काम हो, या सरकार का पुलिस कलकत्ता में छिपा रही थी मसले को।
निर्भय
ये पहली घटना नहीं है, पार्क स्ट्रीट रेप केस में भी यही कर रहे थे आप लोग, कोलकाता में ममता की सरकार।
योगिता जी, ठीक है, योगिता जी, कैसे होगा ये अपराधियों के मन में खौफ कैसे बैठेगा?
देखिए, बोलने से तो नहीं होगा, का, कार्य करने पड़ेंगे, जमीनी स्तर पर उतरना होगा। लगभग सत्रह वर्ष से तो मैं ही, हमारी संस्था परी के थ्रू हम कर रहे हैं, बट हम तो एक छोटा सा ओशन इन द सी कह सकते हैं। पिछले एक महीने में दिल्ली दिल्ली और दिल्ली एनसीआर के एरिया से छह बच्चियों के बलात्कार और बर्बरता से रेप और मर्डर के घटनाएं हमारे हेल्पलाइन नंबर पर आए हैं, जहां हमारी टीम ने अटेंड किया। जहां आप सोचिए कितना इतना गंभीर मसला है, अगर हम उस चीज को देखते रहेंगे और राजनीति करते रहेंगे, हो सकता है मैं बोलने में थोड़ा मेरा ना हो और ना मैं तालियां बटोर पाऊं, पर काम में मैंने काम किया तो मैं अपने एक्सपीरियंस से बता दूं, मैं हाँ मैं यही बता सकती हूँ।
लेकिन योगिता एक सेकंड, चाहे वो निर्भया कांड हो जिसमें हम लोगों ने भी निर्भया की मां के साथ बहुत करीब से काम किया था, कुछ ऐसे रेप केसेस होते हैं जो प्रतीक बनते हैं और उसकी वजह से कानून में भी बदलाव हुए।
जी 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 जी
क्या ये एक ऐसा टर्निंग पॉइंट है जब हम नए सिरे से इस देश के कॉन्शियंस को, उसकी अंतरात्मा को झकझोरेंगे? ये मेरा प्रश्न था आपसे।
जी, मुझे लग रहा है ये होगा, क्योंकि जिस तरह से हमने देखा निर्भया में एक मास मूवमेंट हुआ, क्योंकि वो मेडिकल फेटर्निटी थी, या अभी भी काफी लोग सड़क पर उतरे हैं और मैं देख रही हूँ वो वो फिर से जोश हम देख रहे हैं और मुझे लगता है ये चैनलाइज होके इस बार तो हमें लगता है कि ऐसा ऐसी जोत जगे या ऐसा कुछ हो कि एक भी बच्ची ऐसी दुर्दशा का शिकार ना हो। ये हमारी मनोकामना है और ये होना चाहिए और इसके लिए सबको लगना पड़ेगा। अभी किसी ने बहुत अच्छा सुझाव दिया कि हमें आर्ग्यूमेंट ना करके ये देखना है कि किस तरह से ऐसे केसेस रुके। अक्रॉस पार्टी बैठक होनी चाहिए, सबको सामने आना चाहिए। सीएम, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री ने तो कल बोला है, पर एक मीटिंग होनी चाहिए, ऑल हाई लेवल मीटिंग, जिसमें ये हो कि महिला सुरक्षा का आह्वान हो।
अच्छा ठीक है, छोट ठीक है, छोटा सा।
विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, आप मीटिंग की बात कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि लोगों को मिलना चाहिए, बैठना चाहिए, बात करना चाहिए। चीफ मिनिस्टर और एक्स चीफ मिनिस्टर लेवल के लोग लिखने को तैयार नहीं है ट्विटर पर। आप क्या बात कर रहे हैं? अभी अभी उत्तर प्रदेश की एक घटना में 12 साल की एक बच्ची का बलात्कार हुआ। बलात्कार होने के बाद उसके पेट में दर्द हुआ। जब वो डॉक्टर के पास गई तो वो पता चला कि वो दो महीने से प्रेग्नेंट है। उसको करने वाला एक मोइद खान समाजवादी पार्टी का नेता था। जब उस व्यक्ति के ऊपर ये बात आई तो समाजवादी पार्टी का ऑफिशियल स्टैंड ये था कि उस बच्ची का डीएनए टेस्ट कराओ, वो बच्चा उसका 12 साल की बच्ची जिसका बलात्कार हुआ, प्रेग्नेंट हुई वो, जब मामला पॉलिटिकल हुआ तो उसको यह कह दिया गया कि उसका डीएनए कराओ। कौन ठीक करेगा भाई? पॉलिटिकल बात आते ही तो ऐसा होना शुरू हो जाता है।
तो आप गिव अप कर देते हैं, फिर हम करते ही नहीं कुछ, ठीक है।
That's the reality.
अगर आप कह रहे हो रियलिटी है कि ट्विटर पे लिखना ही इंपॉर्टेंट है, आप कोशिश की आपने, आपने कोशिश की, आप तो आ, अभी आ, किसको लिखा, कौन से कौन से मुख्य, मैंने लिखी है सारी चिट्ठियां, सारे मुख्यमंत्री आपने लिखी है।
भाई आप, मैं नहीं कह रहा मैंने मैडम मैंने नहीं मैंने मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे जी जी मैंने लिखा भी मैंने लिखा भी और सबको लिखा। अब मैं मैडम भी आप आप क्या चाहते हैं? आप चाहती हैं मैं आपसे शाउटिंग मैच करूं?
आप बोल रहे होगा ही नहीं, आप तो अभी से ही नेगेटिव कर रहे हैं कि
मुझे नहीं लड़ना आपसे।
चलिए ठीक
होगा ही
आप अपना जो भी
है,
नहीं, ठीक है नहीं होगा, ठीक है नहीं होगा।
रखना है आप रखिएगा, मैं आपको there is no point doing it.
अगर ऐसे लोग प्रवक्ता इतनी बड़ी पार्टी के कह रहे नहीं होगा तो कैसे मान ले कि होगा, होगा ही नहीं।
मैंने कब कहा इनको? ये मुझे समझ में नहीं आ रहा इच्छी क्यों है?
आप नेगेटिव मत कीजिए, आप बोलिए मैं करूंगा, यही चाहते हैं हम, पॉजिटिव दिखाइए।
मैंने क्या कहा ऐसा जो मैंने कहा क्या ऐसा जो इनको बुरा लग रहा है? मैं समाजवादी की बात की है, इनको इतना परेशानी क्यों है?
अरे बोलो समाजवादी, फिर ले आए आप, फिर ले आए आप राजनीति को बीच में।
मैंने इनको कुछ भी नहीं कहा।
आप बोलिए समाधान क्या है, समाधान क्या है, समाधान क्या है?
मैंने कहा कि पॉलिटिक अगर पॉलिटिकल मैडम मैडम ये क्या है ये? What is this what is she doing?
I am telling you,
मैंने आपसे क्या कहा?
चलिए इसी के साथ
आप मैं बोल रही हूँ समाधान दीजिए,
मैंने आपसे क्या कहा? मुझे समझ में नहीं आ रहा ये
कार्यक्रम का अंत करते हैं
समाधान दीजिए।
समाजवादी का नाम आते ही इतना इचिंग क्यों है?
ये उम्मीद करते हुए कि
नहीं होनी चाहिए भाई।
हाँ है इचिंग, मेरा ट्विटर देख लीजिए, लिखा है समाजवादी के।
परिस्थितियां बदलेंगी, सिर्फ बोली नहीं बदलेगी। केस किसके राज्य में हुआ है इसकी वजह से। देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए aaj tak.